मांगों को लेकर नगर परिषद kalka पिंजौर में डोर टू डोर गारबेज कलेक्शन कमेटी का धरना प्रदर्शन जारी। चौदहवें दिन में प्रवेश हुआ धरना प्रदर्शन। नगर परिषद kalka पिंजौर में डोर टू डोर गारबेज कलेक्शन कमेटी welfare society के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने अपनी मांगों को लेकर सोमवार को धरना प्रदर्शन चौदहवें दिन में प्रवेश कर दिया है। वेलफेयर सोसाइटी के प्रधान विजय कुमार ने बताया कि वे पिछले 50 वर्षों से डोर टू डोर kalka पिंजौर में लोगों के घर में कूड़ा कचरा इकट्ठा कर घर और परिवार की गुजर बसर कर रहे थे, तो नगर परिषद kalka पिंजौर विभाग ने इसका ठेका किसी बाहरी कंपनी को दे दिया है, लेकिन सरकार और जिला प्रशासन सहित नगर परिषद विभाग ने उनकी रोजी रोटी छीनने और पेट पर लात मारने का काम भी किया है। प्रधान विजय कुमार ने बताया कि हालांकि वह हरियाणा सरकार की सभी गाइडलाइन के अनुसार एक गीला सूखा कूड़ा कचरा इकट्ठा कर रहे थे, लेकिन अब प्राइवेट ठेकेदार के जरिए वाहनों को उतारकर कचरा इकट्ठा करने का काम शुरू कर उनका काम धंधा बंद करके रख दिया है, जिस कारण उन्हें और उनके परिवार को रोजी रोटी की चिंता सताने लगी है। उन्होंने बताया कि वह अभी तक एक समुदाय के लोग पिंजौर फॉरेस्ट कॉम्प्लेक्स के सामने बंगाला प्रीत कॉलोनी बस्ती में रहते हैं और छोटे मोटे काम करके ही घर परिवार का पेट पाल रहे हैं। उन्होंने कहा कि उनके हाथों से रोजी रोटी छीनना कहाँ का इंसाफ है और वह अब कहाँ जाएंगे। इन्हीं मुद्दों को लेकर उन्होंने नगर परिषद विभाग पिंजौर कालका के खिलाफ संघर्ष छेड़ रखा है। वेलफेयर सोसाइटी के प्रधान विजय कुमार ने बताया कि उनकी ओर से सैनिटरी इंस्पेक्टर और ठेकेदारों से बातचीत चल रही है और उन्हें उम्मीद है कि फैसला उनके हक में ही आएगा। डोर टू डोर गारबेज कलेक्शन कमेटी welfare society के पदाधिकारियों, महिलाओं और लोगों ने नगर परिषद kalka पिंजौर दफ्तर के बाहर ईओ, नगर परिषद चेयरमैन और विभाग के खिलाफ इस संबंध में नारेबाजी कर अपनी मांगों के लिए धरना प्रदर्शन शुरू कर रखा है।